दोस्तों, क्या आपको पता है कि आपका माइंड इतना पावरफुल है, इतना शक्तिशाली है कि आप जो चाहते हैं, जो बनना चाहते हैं, आपके जो ड्रीम्स हैं वो रियलिटी में बदल सकते हैं। आप जो सोचते हैं वो आप बन सकते हैं। आपकी हर परेशानी खुशियों में बदल सकती है। आप जो सोचते हैं उसे हकीकत में बदल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके माइंड में इतनी पावर होती है। दोस्तों कैसे, वो आज मैं आपको बताने वाला हूं। ध्यान से सुनिएगा मेरी एक एक बात को। दोस्तों यदि आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया है तो pls अभी Ker lijiye subscribe और कमेंट करना मत भूलिएगा दोस्तों, और लोगों को फायदा हो उसके लिए pls और pls वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों आपके कमेंट से हमें हौसला मिलता है, हमें खुशी होती है और भी अच्छा करने की, और भी अच्छे वीडियो बनाने की। और दोस्तों लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम आप, आपको बताते हैं आपके माइंड की पावर किस तरह से आप इसे उस मुकाम तक लेके जा सकते हैं। जो चाहें वो आप पा सकते हैं, मेरा दावा है दोस्तों। आप नीचे कमेंट जरूर करिएगा। मैं बता रहा हूं 90 दिन के अंदर आपके सपनों को सच करने का फार्मूला। वीडियो कहीं मिस मत करिएगा, पूरा देखिएगा। आपको मैं गारंटी के साथ कहता हूं, आपके हर सपने को साकार करने वाला आज मैं फार्मूला बताता हूं। दोस्तों हमारे माइंड के दो पार्ट्स होते हैं, कॉन्शियस माइंड और subconscious mind. कॉन्शियस माइंड जो हमारी डिसीजंस को, हमारी इमेजिन को, हमारे फैसले को, हमारी हैबिट्स को कॉन्शियस माइंड कंट्रोल करता है। दोस्तों subconscious mind हमारी यादों को, हमारी आदतों को, हमारे जो दिनचर्या है उसको कॉन्शियस subconscious mind कंट्रोल करता है। दोस्तों अब अगर हम बात करें, आपको एक एग्जाम्पल देकर बात करें, जैसे कि आप अगर सुबह जॉगिंग करते हैं तो आपके लिए ये आसान है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों इन्हीं यादों के ऊपर, इन्हीं हैबिट्स के ऊपर हमारी बिलीफ्स बनी होती हैं। जैसे आप अगर सुबह जॉगिंग करते हैं तो वो आपके लिए बहुत आसान है, लेकिन दोस्तों ठीक उसी के उलट यदि हम देखते हैं, यदि आपका कोई फ्रेंड है या कोई भी है, अगर वो सुबह नहीं उठ सकता है तो उसके लिए सुबह उठना और जॉगिंग करना बहुत मुश्किल है। जी हाँ दोस्तों, आप एक तैराक हैं, आप स्विमिंग कर लेते हैं, अच्छी स्विमिंग करते हैं, लेकिन आप ही का फ्रेंड, कोई आपका पड़ोसी, अगर उसको स्विमिंग नहीं आती तो उसके लिए स्विमिंग बहुत मुश्किल है। ये होता है हमारा बिलीफ्स। और दोस्तों हमारा बिलीफ्स हमारी आदतों से ही बनता है, हमारी थिंकिंग से बनता है। दोस्तों दोस्तों इसीलिए इस बिलीफ्स के लिए कई सारे टेस्ट हुए, उसी में से एक टेस्ट है प्लेसिबो इफेक्ट। जी हाँ दोस्तों, प्लेसिबो इफेक्ट। एक ही बीमारी से जूझ रहे कुछ लोगों को दो ग्रुप्स में बांटा जाता है। दोस्तों, दो ग्रुप्स में बंटने के बाद एक ग्रुप्स को उस बीमारी की सबसे अच्छी दवा, सबसे बेस्ट दवा दी जाती है, जबकि दूसरे ग्रुप्स को सेम उसी की तरह दिखने वाली एक खोखली शुगर की दवा दी जाती है और उन्हें बताया जाता है कि ये वही दवा है जो इस बीमारी को ठीक करेगी, सबसे अच्छी दवा है उस बीमारी को ठीक करने के लिए। उन्हें सिर्फ बताया जाता है, लेकिन दवा दी जाती है सिर्फ और सिर्फ नकली, वो भी शुगर की दवा। दोस्तों, अब वो उस दवा के नाम पर सिर्फ क्या खा रहे हैं? शुगर खा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, शक्कर खा रहे हैं। दोस्तों, जब उनका टेस्ट होता है तो दोस्तों चौंकाने वाले परिणाम सामने आते हैं। जिसको उसकी ओरिजिनल दवा दी जा रही थी, यानी उस बीमारी की सबसे बेस्ट दवा दी जा रही थी, उनका भी ग्रोथ उतना ही हुआ जितना ग्रोथ जिनको शुगर की दवा दी जा रही थी, सिर्फ और सिर्फ शक्कर दी जा रही थी। दोनों का टेस्ट सेम आया, दोनों का हीलिंग रेट्स बराबर आया। दोस्तों, दवा ने कुछ कमाल नहीं किया, कमाल किया किसने? उनके बिलीफ सिस्टम ने, क्योंकि उन्हें पता था कि ये दवा जो है ये सबसे अच्छी दवा है जो हमें दी जा रही है इस बीमारी के लिए। दोस्तों, अब यहां पर काम किसने किया? अब यहां पर काम किया subconscious mind ने। जी हां दोस्तों, आपके अवचेतन मन ने। दोस्तों, अब ये तो हो गई टेस्ट की बात। अब हम अगर आपकी बात करते हैं दोस्तों, यदि आप कहीं जा रहे हैं, आपको आप न्यूज़ में हैं या फिर किसी चीज़ में हैं और आपको किसी बड़े सेलिब्रिटी या फिर किसी बड़े आदमी का इंटरव्यू लेना है, दोस्तों आप अपनी तरह से पूरी तरह से प्रिपेयर हैं। आप जाते हैं, सोचते हैं, पूरी तरह से आप जो है प्रिपेयर होके जाते हैं, लेकिन पहुंचने से पहले आप ट्रेन में हैं या मेट्रो में हैं या बस में हैं या खुद की कार में हैं, जा रहे हैं, लेकिन रास्ते में सोच रहे हैं कि वो तो इतना बड़ा आदमी है, इतना बड़ा सेलिब्रिटी है, क्या मैं उसका इंटरव्यू ले पाऊंगा, क्या मैं उससे सवाल कर पाऊंगा, कहीं वो नाराज ना हो जाए, मेरे बस की बात नहीं है, क्या मैं उससे बातचीत कर पाऊंगा। दोस्तों, यहीं पर आपका अवचेतन मन इन सिग्नल्स को कैच करना शुरू कर देता है, यहीं पर आपका खेल बिगड़ने लगता है। दोस्तों, उदाहरण नंबर दो देता हूं दोस्तों, एग्जाम्पल नंबर टू। यदि आप अपने कॉलेज में ही समझ लीजिए, या कहीं पर भी आप भाषण देने के लिए, स्पीच देने के लिए स्टेज पर खड़े होते हैं, किसी प्रोग्राम में, जो भी आप, आप आपके समझ में आए, शादी का हो, पॉलिटिक्स का हो, या किसी भी आपका एनुअल फंक्शन का हो, या आपके कॉलेज का हो, 15 अगस्त का, 26 जनवरी का, जो भी है, इंडिपेंडेंस डे, जो भी है, आप इमेजिन कीजिए, आप पूरी तरह से स्पीच को तैयार कर लेते हैं, बहुत अच्छे से आप पूरी तरह से पढ़ लेते हैं, आपको पूरा याद है, लेकिन स्टेज पर जाने से पहले आप डरने लगते हैं कि इतने लोग हैं, कहीं मैं भूल गया तो क्या होगा। दोस्तों, क्योंकि आपका subconscious mind उन्हीं चीज़ों को कैच करता है जो आप सोचते हैं। आपकी सोच को, आपकी हैबिट्स को आपका subconscious mind कैच करता है। दोस्तों, subconscious mind जैसा मैंने आपको बताया, अगर नहीं बताया तो आप फिर समझ सुन लीजिए, आपके माइंड का 90% यूज करता है। आपका चेतन मन आपके अवचेतन मन को सिग्नल्स भेजने लगता है। कैसा? पॉजिटिव नहीं, नेगेटिव, क्योंकि आप गलत सोच रहे हैं। आपकी नेगेटिव सोच को अवचेतन मन आपको ग्रहण करता चला जाता है, फिर होती है गड़बड़। जी हाँ दोस्तों, तो अब आप समझ गए होंगे कि इससे उसका क्या संबंध है। दोस्तों, अब आप कहेंगे कि फिर अवचेतन मन को कंट्रोल कैसे करें। अब आपको मैं बता रहा हूं कंट्रोल कैसे करें। दोस्तों, जो आप देखेंगे, जो आज नामी लोग हैं, दोस्तों मैं श्योर एकदम सरल भाषा में समझा रहा हूं, इसे और तरीके से बता सकता हूं, लेकिन मैं आप लोगों को उस तरीके से नहीं बता रहा हूं, एकदम सरल भाषा में। दोस्तों, जो बड़े लोग होते हैं, जो नामी लोग होते हैं, जिन्होंने बहुत नाम कमाया है, जो एक्सीलेंट कहे जाते हैं, वो क्या करते हैं, अपने दिमाग को सही सिग्नल्स भेजते हैं, सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव थॉट्स अपने चेतन मन से अवचेतन मन को भेजते हैं। तो अब आप सोचिए, जब वो इतना पावरफुल है आपके कॉन्शियस माइंड से, subconscious mind इतना पावरफुल है, तो फिर आपका क्या होने वाला है वो आप खुद समझ गए होंगे। आप यहीं पर सब कुछ गड़बड़ कर देते हैं और फिर होता है सब कुछ खराब। मान लीजिए, एग्जाम्पल नंबर 3 देता हूं, आप किसी से प्यार करते हैं, उसे I love you बोलना है आपको, आपने सब चीज सोच लिया है कि I love you कैसे बोलना है, गुलाब कैसे देना है, रिंग कैसे पहनानी है, वगैरह वगैरह, जो भी आप सोच, सोच सकते हैं, पूरी तरह से आप तैयार हैं उन्हें I love you बोलने के लिए। लेकिन ऐन मौके पर क्या होता है, आप सोचते हैं कि कहीं सैंडल उतर गई तो क्या होगा, कहीं उसने मना कर दिया तो क्या होगा। इन्हीं चीज़ों से आपका, इन्हीं नेगेटिव थॉट्स को आपका अवचेतन मन है। आप सोचते हैं कि कहीं सैंडल उतर गई तो क्या होगा, कहीं उसने मना कर दिया तो क्या होगा। इन्हीं चीज़ों से आपका, इन्हीं नेगेटिव थॉट्स को आपका अवचेतन मन कैच करने लगता है। अब मैं आपको बताता हूं, अब आप सोच रहे होंगे कि इसे प्रोग्रामिंग कैसे करना है। तो दोस्तों अब जो मेन पॉइंट है, अब आप सोच रहे हैं इसे कंट्रोल कैसे करना है, इसे प्रोग्राम कैसे करना है। तो दोस्तों वो चीज़ मैं अब आपको बताने जा रहा हूं। दोस्तों वो ये है कि अब जैसे आप मान लीजिए आप सबसे ज़्यादा एक्टिव और एनर्जी से भरे कब रहते हैं? जी हाँ दोस्तों, सबको पता है कि वो मॉर्निंग में सुबह का टाइम होता है। जी हाँ दोस्तों, ठीक उसी तरह एक समय ऐसा है जब आपका subconscious mind यानी अवचेतन मन पूरा एक्टिव होता है और एनर्जी से भरा हुआ होता है। उस टाइम पर आप अपने चेतन मन से अवचेतन मन को जो भी चीज़ें भेजते हैं, जो भी सिग्नल्स भेजते हैं, वो आपको वो पूरी तरह से उसे कैच करने लगता है। जी हाँ दोस्तों, फिर वही चीज़ें आपकी ज़िंदगी में अप्लाई होने लगती हैं। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ वो सबसे तगड़ा समय, सबसे पावरफुल समय कब होता है जब subconscious mind पूरा एक्टिव होता है। जी हाँ दोस्तों, जब आप बिस्तर पर जाते हैं और आपको नींद अपने आगोश में ले लेती है, आपका चेतन मन यानी कॉन्शियस माइंड धीरे-धीरे अपना कंट्रोल खोने लगता है, तब आपके माइंड का कंट्रोल जाता है अवचेतन मन यानी subconscious mind के पास। दोस्तों यहीं पर आप एक गलती कर जाते हैं। दोस्तों जब आप बिस्तर पर जाते हैं तो दुनिया भर की नेगेटिव चीज़ें आप सोचना शुरू कर देते हैं, जैसे अरे उसको मेरे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, ये आज गड़बड़ हो गया, वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीज़ें आप सोच डालते हैं। और दोस्तों क्योंकि उस टाइम पर आपका subconscious mind सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है, वो आपके थॉट्स को, आपकी नेगेटिव चीज़ों को, आपके नेगेटिव विचार को पूरी तरीके से कैच करने लगता है, पूरी ताकत से कैच करने लगता है। दोस्तों फिर यहीं पर हो जाती है गड़बड़। तो दोस्तों, दोस्तों फिर जब आप सुबह उठते हैं तो आपका कॉन्शियस माइंड तो एक्टिव हो जाता है, लेकिन आपका subconscious mind आपकी उन सोची हुई बातों को पूरी रात मंथन करके पूरी ताकत से आपके ऊपर वही असर डालता है। तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि सोने के पाँच मिनट पहले आपको वही चीज़ें, अच्छी चीज़ें सोचनी है, आपको अच्छी चीज़ें सोचनी है, नेगेटिव्स नहीं पॉजिटिव सोचना है, आपको अच्छा ही अच्छा सोचना है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो आपके समझ में आएगा। दोस्तों यदि वीडियो समझ में आए तो प्लीज़ लाइक, subscribe और शेयर करना मत भूलिएगा। दूसरों को भला हो इसके लिए शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब ख्याल रखिएगा। जय हिंद, VANDE MATRAM।